तो ईरान, Israel, hamas, Hezbollah, हर तरफ से इस वक्त हमला चल रहा है, चौतरफा हमला हो रहा है। ईरान और Israel में आमने सामने की युद्ध की स्थिति बन गई है। रोजाना कोई ना कोई ऐसी खबर आती है जिससे लगता है कि अब युद्ध हुआ कि तब युद्ध हुआ। इस वक्त बारूद के ढेर पर पूरा मिडिल ईस्ट बैठा हुआ है। कभी भी युद्ध की संभावना बन सकती है, वो दिन कभी भी आ सकता है। तो कौन कौन है, किस किस देश के साथ किस तरह के हमले हो रहे हैं, क्या है इसमें लेटेस्ट अपडेट, बातचीत करने के लिए मेरे सहयोगी मयंक मेरे साथ जुड़ गए हैं। मयंक, सबसे पहले तो बताइए कि रोजाना हमले हो रहे हैं, चाहे वो ईरान हो, इराक हो, Hezbollah हो या फिर hamas हो, हर लोग की तरफ से हमले किए जा रहे हैं। इस वक्त लेटेस्ट अपडेट आप हमारे दर्शकों के लिए क्या बताएंगे?
नीलू देखिए, पांच बड़ी खबरें मैं आपको आगे बढ़ने के पहले फटाफट बताना चाहूंगा और ये पांच बड़े अपडेट आ रहे हैं ईरान से जो कि बेहद परेशान करने वाले हैं। पहला अपडेट तो है कि पश्चिमी देशों की तरफ से अपील की गई थी ईरान से कि भाई शांति होनी चाहिए, वॉर ना हो, लेकिन ईरान ने ये अपील ठुकरा दी है।
बिल्कुल,
ईरान की तरफ से साफ कर दिया गया है कि शांति आगे की बात आगे नहीं हो सकती। दूसरी बड़ी चीज़ जो है वो ईरान के अधिकारियों की तरफ से साफ कर दिया है कि ईरान जो है किसी भी पल जो है Israel पर हमला कर सकता है। तो यहाँ पे एक युद्ध की संभावना जो टालने की बात हो रही थी अब वो बहुत ही कमजोर दिखाई दे रही है।
कम हो गई, हाँ।
तीसरी बात है कि ये बड़ी बात है कि ईरान ने अपनी काफ़ी सारी मिसाइल्स अटैक मोड पे तैनात कर दी हैं। मतलब एक मतलब जब बस आदेश मिला और वो मिसाइलें जो है, जितनी मिसाइल्स हैं वो Israel पर बरस पड़ेंगी। चौथा बड़ा अपडेट है कि जो ईरान ने अपनी मिसाइल्स तैनात कर रखी हैं Israel पे हमले के लिए, कहा जा रहा है कि प्लान ऐसा बनाया है ईरान ने कि सिर्फ चार सौ सेकंड लगेंगे और चार सौ सेकंड में Israel पे बहुत बड़ा मिसाइल अटैक हो सकता है।
पूरी तरह से Israel तहस हम्म
मतलब जैसा हम बात कर रहे थे पिछले दो दिन से कि Israel का जो आयरन डोम सिस्टम है वो इसको रिएक्ट ही नहीं कर पाएगा और एक साथ ईरान की तरफ से इतनी सारी मिसाइल्स बरस जाएंगी Israel पे कि वो, और उसको बताया जा रहा है कि चार सौ सेकंड का टाइम ही मिलेगा Israel को और बहुत बड़ा हमला हो सकता है।
हम्म हम्म
और पांचवी जो बहुत ही चिंताजनक बात है, ईरान और Israel दोनों के जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं वो एक दूसरे के निशाने पे हैं।
हम्म हम्म
ये ये सबसे ज़्यादा चिंता की बात है।
ये बड़ी बात।
अमेरिका जो इसको लेके सबसे ज़्यादा परेशान है।
हम्म
और एक जो दूसरी आपने सवाल कहा कि आ, कौन किसके साथ खड़ा है, तो देखिए नीलू, अब ये जो टाइम जितना वॉर में लग रहा है इसमें एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक स्तर पे एक बहुत बड़ा गेम चल रहा है कि ईरान भी और Israel दोनों आसपास के जितने राष्ट्र हैं, मुल्क हैं, उनका सपोर्ट लेने में लगा हुआ है।
हम्म हम्म
अगर हम देखें ईरान के साथ कौन है तो इसमें फ़िलिस्तीन है, तुर्की है, लेबनान है, सीरिया है, कतर है, ओमान है और हो सकता है अगर जंग छिड़ती है तो रूस और चीन भी जो है वो ईरान के साथ खड़े दिखाई दें।
बिल्कुल, हाँ।
तो अगर आप देखें तो ये जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं इनका बहुत बड़ा समर्थन जो है वो ईरान के पास है।
हम्म
मतलब करोड़ों की संख्या में मुस्लिम हैं। और
मयंक, एक बात और यहाँ पर समझाइए, चूंकि देखिए Israel और ईरान, इनके युद्ध बहुत पुराने आ, मतलब कह सकते हैं कि एक तरह से टसल चलता रहता है इनके बीच में, लेकिन पूरी की पूरी जो मुस्लिम्स कंट्री है एक साथ ईरान के साथ खड़ी है, इसके पीछे की क्या वजह है? क्योंकि इसराइल से हम इसराइल को हम देख रहे हैं कि इसराइल कभी वो hamas पर हमला कर रहा है, कभी hezbollah पर हमला कर रहा है, मतलब चौतरफा हमले कर रहा है। अब ऐसे में अगर और भी देश मिल जाते हैं तो तो इसराइल के लिए बड़ी मुसीबत हो जाएगी।
देखिए, पूरे मिडिल ईस्ट में एक तरफ एक अगर आप देखें तो दो हिस्सों में पूरा मिडिल ईस्ट भी बढ़ चुका है। एक तरफ जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं वो अ, ईरान के साथ खड़ी हुई हैं, लेकिन सऊदी अरब सऊदी अरब जो है वो अ, अमेरिका के साथ है।
हम्म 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 हाँ, अमेरिका का मतलब होना यानी कि इसराइल के साथ होना।
और सऊदी अरब और हाँ, अब देखिए क्या है कि सऊदी अरब जो है वो अगर अमेरिका और इसराइल का साथ दे रहा है, सऊदी अरब के वैसे भी ईरान के साथ रिलेशन अच्छे नहीं रहे हैं और मिडिल ईस्ट में जितने संघर्ष होते हैं उसके एक एक तरफ सऊदी अरब होता है, दूसरी तरफ ईरान होता है।
हम्म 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 हम्म
तो शिया और सुन्नी की जो फाइट है ये हमेशा रहती है।
हाँ।
तो सऊदी अरब जो है वो अमेरिका के साथ खड़ा है।
हम्म
वैसे कतर एक और कंट्री है, कतर ने जो है इस्माइल हनिया की हत्या का विरोध तो किया, लेकिन कतर जो है वो अपना बेस अमेरिका को इस्तेमाल करने दे रहा है।
हम्म
तो अगर आप एक प्रकार से देखें तो जो इस्लामिक कंट्रीज हैं इनको कौन किसके साथ खड़ा हुआ है, इसको लेके बड़ी जबरदस्त जो है वो गोलबंदी हो रही है।
हम्म हम्म एक जटिल प्रक्रिया है, समझने की जरूरत है इसको कि कौन किसके साथ खड़ा है।
बिल्कुल, हाँ।
लेकिन सबसे बड़ी बात है, चूंकि ईरान की बात हो रही है, ईरान कोशिश यही की जा रही थी कि किस तरह से ईरान को समझाया जाए या फिर बाकी लोगों को समझाया जाए कि शांति वार्ता इस वक्त ज़रूरी है, क्योंकि देश दुनिया के हालात बहुत अच्छे नहीं हैं, कई जगह युद्ध छिड़े हुए हैं, कई जगह गृह युद्ध छिड़े हुए हैं। ऐसे में ईरान अब मानने को तैयार नहीं है मयंक, तो वो अपनी पूरी तैयारी कर रहा है। और इसराइल भी ये चाहता है, इसराइल ने भी धमकी दी है कि देखिए अगर वहां से यानी कि ईरान की तरफ से हमला होता है तो फिर इसराइल को जो लेबनान है उसको गाजा पट्टी बनते देर नहीं लगेगी, यानी महाविनाश की बात अब इसराइल की तरफ से भी कर दी गई है।
देखिए, आपने बिल्कुल ठीक कहा। अ, कुल मिला के ये जो वॉर अभी ईरान ने जो सीधा हमला जो इसराइल पे नहीं किया है, तो ये कहा जा रहा है कि अगर कोई भी युद्ध अब शुरू होता है तो वो इतना विकराल होगा, इतना ज़बरदस्त होगा कि उसमें फिर अमेर अमेर
हम्म हम्म और इस बात को अमेरिका भी कह चुका है कि अगर इसराइल हमला करता है तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमने शांति वार्ता या फिर बीच की मध्यस्थता करने की बात जरूर की थी, लेकिन कुछ हुआ नहीं।
ऐसे हालात में अगर युद्ध होता है तो फिर ये इतना विकराल युद्ध होगा कि इसका असर पूरी दुनिया पे पड़ेगा।
हम्म
और हो सकता है कि अच्छा, दो इस बीच दो खबरें ऐसी हैं नीलू जो कि और बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली हैं।
हम्म हम्म
ईरान के जो नए राष्ट्रपति बने हैं, इन्होंने दो फैसले ऐसे किए हैं जिससे अमेरिका और इसराइल, सिर्फ यही कंट्री नहीं बल्कि पूरी दुनिया जो है वो थोड़ी सी परेशान है।
हम्म
मैं आपको बताना चाहूँगा, दो नाम हैं, एक अब्बास अराक्ची हैं और मोहम्मद इस्लामी।
हम्म हम्म हम्म
जो अब्बास अराक्ची हैं इनको ईरान का नया विदेश मंत्री बनाया गया है।
हम्म
और ये अब्बास अराक्ची जो हैं ये ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम चल रहा है काफ़ी समय से, ये इससे जुड़े रहे हैं।
हम्म अच्छा,
तो अब आप समझिए कि जो ईरान का नया विदेश मंत्री है वो एक ऐसा शख्स है जो कि ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का इन आउट जानता है। अब आप सोचिए कि अगर किसी न्यूक्लियर प्रोग्राम से जुड़े व्यक्ति को ईरान अपना विदेश मंत्री बना रहा है तो आप हाँ, अब उसकी अब इसको लेके जो है अमेरिका भी परेशान है।
इसके पीछे क्या सोच होगी उसकी? हम्म हम्म
तो इसराइल कुल मिला के जो है, जैसी बात हो रही है कि न्यूक्लियर स्टेशंस निशाने पे हैं, ऐसे में जो है कभी भी एक न्यूक्लियर हादसा बड़ा कब हो सकता है?
हम्म
अगर कोई मान लीजिए कोई ईरान की मिसाइल Israel के किसी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन पे गिर जाती है या Israel की कोई मिसाइल जो है वो ईरान पे गिरती है और अगर रेडिएशन हो जाता है तो ये युद्ध बहुत ही भयानक हो सकता है।
हम्म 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 ये ये हम्म अच्छा।
वैसी वैसी एक और फैसला है, मोहम्मद इस्लामी है। मोहम्मद इस्लामी इनके जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है इनके चीफ हैं, इनका कार्यकाल खत्म हो रहा था, ये बढ़ा दिया गया है।
हम्म
तो अब ये दो शख्स ऐसे हैं ईरान में जो ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में A to Z in out सब कुछ जानते हैं और अब इनके ऊपर जिम्मा है Israel को टैकल करने का।
हम्म हम्म यानी अब तक जो कहा जा रहा था कि ईरान के पास वैसे परमाणु अस्त्र शस्त्र नहीं है जिससे वो बड़ा हमला कर सकते हैं, लेकिन आप देखिए इस युद्ध के मद्देनजर ईरान पूरी तरह से न्यूक्लियर पावर से मजबूत होने की कोशिश में जुटा हुआ है और इधर ईरान के पीछे रूस और चीन दोनों सामने आ गए हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो एक के पीछे यानी Israel के पीछे अमेरिका है, तो आप समझ सकते हैं कि जब ये युद्ध होगा तो इसकी स्थिति क्या होगी। एक लेटेस्ट अपडेट हम आपको बता दें, चूंकि ईरान अब पूरी तैयारी कर रहा है तो उसने एक ड्रोन बनाया है, मुहाजिर इस ड्रोन का नाम दिया गया है। दस की आ, इसकी जो रेंज है वो कहते हैं कि दो हज़ार किलोमीटर की है और तीन सौ किलो पेलोड लेकर ये उड़ान भर सकता है। तो ये कितना खतरनाक है और इस खतरनाक ड्रोन के साथ ईरान हमले की तैयारी में जुटा हुआ है। अब देखिए जो इजरायली हमला जो इस वक्त किया जा रहा है और जो hamas पर किया जा रहा है या फिर बात की जाए बाकी जगहों पर, तो Israel पर भी सबकी नजर है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए ईरान की तो वो भी अपनी तरफ से पूरी तरह से एकजुट दिखाई दे रहा है। अब ऐसे में आप समझ सकते हैं कि अगर ये हमला होता है तो ये हमला कितना बड़ा होगा और किस तरह से इसका व्यापक असर हर एक जगह पर यानी पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा। ये अपडेट लगातार हम आपको देते रहेंगे, hamas, Israel या फिर ईरान, Hezbollah से जुड़े हुए। आप हमारे साथ बने रहिए। रुकेंगे यहां पर हम छोटे से ब्रेक के लिए।